नमस्कार आप देख रहे हैं इंडिया नियूस का डिस्टल चैनल इन खबर आज हम बात करना है कंग्णा रनावत आलिया भट और रनवीर कपूर की जी हैं कंग्णा रनावत ऐसी एक्टरेस हैं जो किसी भी बड़े एक्टर के खिलाफ कुछ भी बोलने से डरती नहीं है हाली में मनिकर्णिका की सक्सेस पार्टी के दौरान कंग्णा ने रनवीर कपूर और आलिया भट को आड़े हाथो ले लिया उन्होंने रनवीर के दाजन्यातिक मुद्दो पर विचार ना रखने को गैर जिम्यदारा ना बताया था अब एक इवेंट में आलिया भट से इस बारे में सवाल पूछा गया आलिया ने बड़ी समझदारी के साथ इसका जवाब दिया साथ ही उन्होंने कंगना के तारीख भी की आलिया कहती है मेरे अंदर कंगना की तरह खुल कर बोलने की छमता नहीं है लेकिन मैं कंगना की बेबाकी के लिए उन्हें बहुत ही इज़्जत देती हूँ हाँ एक तरीके से वे सही भी है कभी कभी ऐसा होता है कि हम बैक स्टेप ले रहते हैं हमें लगता है कि क्यों फालतू में बोला जाए मेरे विचार हैं लेकिन उसे मैं अपने तकी रखना चाहती हूँ मेरे पापा मुझे अक्सर कहते है कि दुनिया में हर कोई हर बात पर अपने विचार रखता है तुम अगर नहीं रखोगे तो उससे कोई फरक नहीं पड़ेगा बता दे कि आलिया ने हमिशा कंगना के बातों का जवाब दिया है फिर जब बात रणवीर की हो तो चुप कैसे रह सकती है बता दे कि कंगना ने रणवीर को लेकर कहा था रणवीर कपूर कहते हैं कि हम पॉलिटिक्स के बारे में क्यों बोले हमने क्या किया हमने कुछ नहीं किया ऐसा नहीं चलता आपको जमिदार बनना पड़ेगा आपको पता है कि देश की वज़े से आपका घर है या देशवासियों का ही पैसा है जिससे आप मर्सडीज में बैठते हैं आप इस बात की तरह बात कैसे कर सकते हैं बता दे जॉन अब्राहिम ने भी कंगना का सपोर्ट किया था जॉन ने कहा था अगर एक्टरस पॉलिटिशन अवेर हैं तो उन्हें ऐसा जरूर करना चाहिए मुझे लगता है कि अगना अनावत को चीजों की जानकारी होती है अगर आप पॉलिटिक अवेर हैं तो आपको अपनी राय रखनी चाहिए इसके साथ ये जोड़ना एहम है कि उनके पास पॉलिटिक सी समझो आप ऐसे मुर्क नहीं हो सकते जिसे किसी भी बात की कोई जानकारी नहीं है आपको अगर नहीं पता कि बिहार से लेकर सीरिया तक क्या हो रहा है तो आपको चुप ही रहना चाहिए अब ऐसे में रनवीर कपूर की टिपणी अभी भी सामने नहीं आई है अब देखते हैं कि रनवीर कपूर इस बारे में क्या कहते हैं फिलाल तो रनवीर कपूर की इस बारे में कोई टिपणी नहीं आई है अगली अपडेट के लिए बने रही है हमारे चैनल इन खबर पर अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर करें और हमारे चैनल इन खबर को सस्काइब जरूर करें धन्यवाद